हेलो यार कैसे हो बढ़िया हो ठीक है तो आई हो आप बढ़िया होंगे और अपनी प्रिपरेशन को बहुत या अच्छे तरीकों से कर रहे होंगे ठीक है क्योंकि कोश्ट लट का एक्जाम बहुत ज्यादा नज़्दी के 20 से स्टार्ट होगा और मुझे नहीं पता कब तक च अच्छा करने के लिए मैं आपके लिए कुछ फिजिक कोशन लेगा हैं वैसे यह 15 कोशन होने वाले हैं बट यह ओली 15 कोशन ही नहीं होंगे इससे रिलेटेट बहुत सारे कोशन लगभग 30-40 कोशन आप यहां से करके जाने वाले हो तो वीडियो के लाज तक बने रहो यार डान डान स्योर आप कुछ न कुछ सीख कर जाने वाले हो ठीक है तो बने रहो यार क्योंकि इस बार नहीं अगर मेरे साथ आप बने रहे तो यूँ आर गोईंग टू क्लियर यूर ड्रीम नाट एक्जाम ओके विकाउज जो डिफेंस का एक्सपैरेंट होते हैं नहीं यार यह अपनी फीलिंग अपना ड्रीम लेकर जाते हैं तो जस्ट आप भी वहीं करने वाले हो ठीक है तो परस इस वीडियो के लास्ट तक बने रहें करेंगे बहुत चीजे ठीक है तो इसी के साथ हम फिजिक से कोशन करेंगे और इसके साथ जो इस रिलेटेट कॉंसप्ट चालेंगे ओर आप लोगों ने पड़ा होगा क्लास्टेंथ में लेट टोटल रेसे दॉक्त निकालने एंप देखते हैं वैसे तो हमारा पास कितना ओम 12 है कितने रेजिस्टेर है वाह हुआ अग और सब किसमें के अगया पैरलल में connected किया गया जब भी ऐसा कुछ condition होता है तो जब भी हम parallel में connect करते हैं रेजिस्टेONस को तो किस टाप का फारूलात है तो र एक लेडाई हमेंाड यह सोख उनवाइं शेडिय मेरी तो हो यह होता है तो ऐसे सभी का स्वरीघ्ट एकताइब कन एक लांग कि आ यह मैद आख लिए तरी ओम का रेस्टेंस होगा हमारे पास कितना है आप संदेख लेते हैं तो कहुंसा आप संसी सीज चलूबल पांडे ओके तरह यह नहीं यार सी इस चारली ठीक है सही होगा थी आप संस्क्रेक्ट आंसर हां इससे इसको देखकर मेरे मेरे दिमाग में कुस्टन आया है इसको की देख लेते हैं ठीक है अच्छा यह बता आपने ओम का नियम तो पड़ा होगा ओम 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 स्लोभ ठीक है ओम का नियम क्या करते है जो वी डार्रवांतर होता है वो किसके आनुकुरान पाती होता है कर पराहित धारा के बराबर होता है यानिकि फ्लोइंग करेट बराबर प्रोपस्ल प्रोपस्ट ने भाफ की जो ये कंडीशन एक इसने कंडीशन पर ही लाग होता जो हमारा उम कानियों तो वो क्या कंडीशन उसको भी जान लेते हैं याद खना कोई भी एक ये कंडुक्टर के लिए हमें साकाम करता है कंडुक्टर मतचालब कि थोड़ा सब्सक्राइब तो यह किसके लिए लाग हो था मैंसा कंड़क्टर के लिए हमेसा होता है ठीक है और इसके कंडिशन नहीं इसकी जो फीजिकल स्टेट है वो चैनल नहीं यहने कि टमप्रीचर और क्या होगा उसकी लेंथ को हम चेंज नहीं कर सकते तब यह ओम कल लोग वहाँ पर अपलाई होगा नहीं तो यह फील कर जाएगा और इसका अपने ग्राफ कैसा होता है अपने यह भी दिखाऊगा ठीक है तो इससे अच्छा एक चीजे और याद आ र Dario होता है कि ऩाधा है माइनूर को मेजेर करते हैं मेरें खिढ़ेंगें इसको मीजर नहीं कर पाएंगे तो से तो सिरीज में जोड़ना चाहिए और इसको पैरलल में जोड़ना चाहिए ठीक है किसको बोल्ट मीटर कॉमें साथ तब ही हम कर पाएंगे अच्छा यह बता हो सकते हो आपने एक चीजे और याद आ रहे है मैंड में तो आपको यहीं स्किल आपनानी पढ़ेंगे आपने एकenci देखा उससे रिलेटर जितने भी सार्वेस्र में घालर जफो टो एके सनिये में में कैने अगला है यह सक आएऑ अगला को सबस्क्क्स को के दिमागा पर क्या टैस्स प्रिकल अलेक्टीव फोटी के अंदर जो मेटल होता है फोके आ किचछ जिए होता है लंगुस्टन अनिसे नंग सिंबल का रहता है मैं अंध यह इक व्य है यह उट्राइब इंडर है डंगस्टन तो इतना चीन्यम्रेक्ट ब 않ने टंस्टन यानि किrovus या जाता है और शीटर में किसी का उसके जाता है जैट इस नाइक्रोम और नाइक्रोम इस एलोई यानि कि अलोई का मतलब क्या होता है जस्त में स्रधातु यार हिंदी वाले मैं भी इंदी वाला हूं ठीक है चलो अगला देखने को सम्ट तो हमारे कॉंसर सब्सक्राइब से अप्षन और क्या होगा देखते हैं ठीक है तो आपको यह चीजे की पता होना चाहिए जब भी ऐसा उसक्राइब आपको एक फार्मॉला पक्का याद आना चाहिए आर एक्वल टू रो एल भाई ए डाट इस दा फार्मॉला टू क्लियर दा जो टीम टू क्लियर यूर ट्रीम ओके त कर रहा है कि अगर रेस्टेंस का क्या होगा अगर उसके लेंद को डबल कर दिया तो हमारा पास फार्मॉला क्या है आर इस इक्वल टू रो एल भाई इसको नोटेट करना आप ठीक है नोट करते जाना कि रो क्या होते है डाट इस रेजिस्टिविटी अगर अगर इसके अंदर जो चीजे चेंजे जो रही है इसके अंदर माल लेते हैं यह तीन गुणा हुआ जो लेंद हुआ जाएगा डैट विल्ट पिदा तो त्री टैम्स त्री टाइमस हो जाएगा ठीक है तो इसका क्या होगा गेट डवल होगा यह बाग की नहीं होने वाले ठीक है सब खता है समाझ में आ रहा है अच्छा यह बताव जो यह रेजिस्टिविटी है इसका जो क्या करते हैं फार् जाँकि याद होना चाहिए यार ठीक है याद होना चाहिए नहीं तो फिर कोई फायदा नहीं है आप किस लाइफ का ठीक है बच्छों बच्चोंने भाई एस तो साइसको जान लेते हैं उमीटर इस डर यृण टाफ रेजिस्टिविटी औमीटर और यह होता है कंड़क्ट ट्रैटी ओमितर इस भाट n अर्धि युनिट्विते इवक्रम सब्सक्राइब राइषिति थिवह फिर था एक है ऑस्का सब्सक्रायग मेला से फिरसे फिर तो होता है उस्तर HERE का टरóg सब्सक्राइब हो दिखेंग ये इसको नlessness Attud पर प्रती तिक पर उम ऐसे लिख सकते हैं इसको और इसको एक और नाम दिया जाता है किया दैस किया थे साइमन तिक शाइमन कि Simon is the unit of conductance ठीक है याद रहेगा I hope इतना तो यादी रहेगा सो अगला हम question पर चलते हैं ठीक है अगला question है हम which one of the following is a good conductor of electricity ठीक है electricity कि का कौंसा गुड़ कंड़क्टर है गर्फाइट एक अठीक करता है करता है इसका के नहीं करता है अजोस्ष के बांड होते हैं बॉत में पॉल्ड ही नहीं करता है तो ये बन घacious हो गए तो देखा नहीं पता लेकिन ही रा क्या होता है यह पता होगा यार आपको कि जो यह होते हैं इसके अंदर होता है मिनर्ट अधान को फिलो करते हैं और इलक्रान के फिलो करते हैं अगर इलिफन करेंगे तो जो करने वाली यह तो घुल करक्प नहीं क्षिए की आपएइअ तरह गॉर्ड से अप्लप और फ्डाय थे तेस के अंदर आएफ्ञन का कह साऊपे जो लेता है और क्या होता है या फ्लो करता है ये का अ होता है histoire मुझआ के क्या होता है ये बदावाभा कंगर बताओं अब इचे Sultan इस 되면 में ज्टकि और मोस्ट डॉक्ताइल में छिए गढॉस्ट्टाइल मिटल का मतब इसके दोरा मतार की सकते हैं मतला इससे बहुत पतले पतले बनाया जा सकते हैं कि सकत booming हम और यह हम meille बनाए भी ऑर है है ठीक है मोश्ट मैलीयवल एंद मोस्टटाइल मेंटलीज गोलड याद रहेगा सूना तो ना बाभु चला जोड़ो थे कि तूह करो गोल्ड दीजमोस्ट अक्ताल मितल एंद एंद मोस्ट मेलले वाल ठीक है तो याद रहेगा इतना चीछ ठीक तो आप्सम काउसे तकर में चैनल लेते हैं और या हम कर फबताया था कि हम को चेट करेंगे लेकिन यहां पर होगा कि बहुत सारी को भसन कबर करेंगे दो हुआ होता है कि डाइमंड मैं पूटिस डार्याइम डाम 557 कवोऩ़ प्रिक्सट्टर सेन। गए सब्सक्राइब यानि कि हार्ड बहुत जाद है दुनिया का सबसे हाड़ेस सबस्टांस है और क्या इसके अंदर लो फ्रिक्षिन होता है बहुत ही लो फ्रिक्षिन लो फ्रिक्षिन होता है और क्या चीजे होती है लो फ्रिक्षिन के अलावा यहां पर इसका हाई रिफ्रेक्टिव इंडेक् गुक्त है हाई होता है किसका तो Congratulations होता है उसका मिव सबस्थ हाइघ होता यानि भी सता अपुर्थ न उस ज्फी जिछाए कि इस एब एक मलें इस जान में में इस में प्र्प हुए इस घड़़ा फिर नहीं सच ही खागर यार दिखते हैं टेज्ट को रहा में मताइब सब से ज्यादा और इतना चन्कीला क्यों दिखा देता है विकॉज अब टूटल इंटर्निर रिफ्लेक्षिन लिए रहेगा टूटल इंटर्निर प्लेक्षिन की वज़से डैमंड इसना जाता साइनी इतना चम्खीला दिखाई देता है तो आई होप इतना अच्छा से बताय आपको याद रहे आपके एक जाम तर ओके तो अब नेक्स कोर्शन पर आते हैं यह यह क्या है देखो यार जब भी आपको यह आप से दिखाए देखो लफ एवफ खुश वजाओ भी है पिकॉस्ट आप टाइम यह आप सरी क्रेक्ट होता है हमेशा आपने देखा होगा अगर आपने एक्साम दिया होगा आपको यह पता होगा All of the बहूंद ज्यादा चांस होते हैं यह सही हो जाए एक्लिक क्लेर होजाए और क्लियर सही हो जाए और यह तो कम होगी जीर हो जाएगी उसके रोटेशनल वारम जीरो हो जाएगी तो कम होई ना यह भी आपसंसे अन्दम तो चाहिए पर जाता है तो क्या होता है जी के वैलू क्या करती है डिक्रीज करती है एड़ एच हाइट ते वैलु अपजी डेट सिंदिक रीचिस ठीक है एंड़ सी आप संगे इंद ओस्ट यू से मतलम ने कहराई में चला गए और बेखरी सकत अगर इसकी भी हम देप्त को बढ़ाएंगे तो जी क्या होगा अपने आप नीशे जाएगा जी भी कम होता है ठीक है तो इसका अपने क्या होगा जी डैस एक्वल टू जी जी अपान क्या होगा वन माइनस टू एच अपान आर का इसक्वायर ठीक है आई होप यह फो फार्मला याद रहे यह क्या होगा जब हम एच हाइट पर चले जाएंगे तब उसकी जी की वैलू क्या होगी यह कब काम करेंगा वहां पर ठीक है अच्छा एक चीज और जान लेत अच्छा ऑने एक आंगा ऑनोकी स्क्वायर कभ किषेजी खरने नीwlके तो यह फार्मला कब एसक्वाइट कर रहे हैं अच्छा अगर रोटेट होजाएं को तोक्यों कि ऎका यह जो यह कोडिया चाल है को लियुन वेलोसटी है यह क्या होगे यह जीरों फुरीजट के वैलो क्या होगे यह का यह uncomplossast अगर अर्थ अपने पर खुमना बंद कर देते क्या होगा हमारे ची के अंदर जी के अंदर बृधी विर्धी यानि बढ़ जाएगा जी के वैलु अगर और तेज से घूमना इस्टार्ट करेगा कम हो जाएगा ठीक है अगर इस पीड बढ़ाएंगे अर्थ की जो रोटेशन होता है उसकी स्पीड़ागा बड़ी तो G कीषेग है हो जाएगी औरह Alexandria हो जाएगी ऊवकए mm तो यह सारे सारे और है ने होती चौन से पूल स्पर क्या होता है जी की वैलू है जिस माक्सिमम मैक्सिमम और एक्वेटर पर क्या होता है एक्वेटर में तो भूमत दरेखा पर एक्वेटर पर क्या होता है मिनिमम सबसे कम कहां पर होगा जी की वैलू एक्वेटर पर क्या होता है जस्त माक्सिमम सबसे ज्यादा जी की वैलू किदर होगी पोल पर होगी अच्छा आप एक क होनी चाहिए याद रहा है कि नाइंत का बाते में बता रहा हूं बट ठीक है ओके शलो आगे कुस्टन को देखते हैं अगला कुस्टन है तू अगला क्वेशन को देखते हैं यह त्रोंगा स्कति यॉद् Küल अगला कुंस्य है हमारे पास इसप्वारा कुंस्षन है यह यह नूमेरिकल और देखें आपको एक बात यादानी चाहिए है पता है क्या घबराना नहीं है यार कुछ भी कंडिशन हो आप यह लुग एब लिए रिडीशन तो है गवरान नहीं सकते है ठीक है तो गवरान नोशी इसकी बार नई समझ में तो उसको इसको इसको प्रक्रिकाला बढ़ाओ ठीक है यह में यह में चीज मुद्धा है को नमब देगा तो ऐसा कुछ नहीं है अबको अगर नहीं आ तो अगले पर सकते जा सकते हो ठीक है बट नुमेरिकल को देखकर घवडाना नहीं है ठीक है चलो देखने हैं पढ़ते हैं क्या है इसके विलोसिटी अपजेक्ट फॉर्म्ट इस एलवन बैंट टू किलोमेटर पर स इसके विलोसिटी का फार्मना क्या होता है इसके विलोसिटी को वीज़ी से रिप्रेजिन के जाता है और इसका फार्मना क्या है टू जी एम अपान आर इसक्वायर आर पुली और ओके अली आर सौरी है ठीक है है तो नियार होता है कि क्याने बैस इसको फैर से कनफीजन कर लेने दू ज़ोगे तो यह वी है से व्लासिटी तो इसकिस पर डिकम कर तो ऊफ या पनफ और थिपेंट आफ इस पर दिशेमाज पर ना की जो भस्तू ila पर याद रहनम यह मैसाइड किस पर करेगा मास आफ जो प्लानेट है जो अरथ है उस पर ढ़िए नहीं पर इसों को इसकेप कराना चाहते हैं उसको भगाना चाहते है उसकी मासफ पर आपनेट करता हमेसा ओढ़ी आप सब्सक्राइब करेगा थमार अर्थ और आड यह रेडि कोंसेट अगर आपके पास कॉंसेट की पावर है तेकर कर सकते हो यार तो इसका अट और अब चैनल पार जान लेते हैं इसके विलोसिटी क्या होती है जैटेड तो इसके विलोसिटी एंड एसके वेलोसिटी तो क्या होते है वी यू इक्वल टुट क्या होगा वी अपान अंडरूट टू ठीक है या इसको ऐसे भी लिखा जाए सब्सक्राइब वी एक्वल टू अंडरूट टू वी ओ तो तो धैट इस दा में तिंग्स आपको यह चीजिए याद होने यह पिरिकल किसका कर रहा है कि घबह पढ़ते हैं फीर पता चलेगा डाईम पीरिएड अब सर्कुलर और बीड़ अफ। रेडिएस आ इस था नाइना त्सनिके में अगर कोई叮ूब कर रहा धो तो इसका टॉम फिरिएड कितना हो इसकीट टाइम पीरिड और रिडिस की बारे में बात करें तो आपको एक बाबा का नाम याद आना चाहिए तो नेम आप डाड़ बावा इस कैपिलर आपसे आपको तो करते हैं इसको देखते हैं टरड़ याँ पर अपलाई हो दिसे आपने पड़ाव वह तो यूच रचुछ में के बरावर होता है और क्यों ठीक है तो हमारे पास दो अलाला से टेलाइट तो कुछ इस तरह से इसकाम रिलेशन बनाएंगे टीवन अपान टीटू का होली स्कुर्ड एक्वल टू आरवन अपान आर्टू आर्टू की पावर तीन तो अगर यह बताओ अगर यह बताओ आप क यह देखते हैं तो इस टार्ट इस टार्ट में क्या था इधिशेररर्ट में क्या था कि अधिश्य बीथम यह सब्सक्राइच कर द चार स sound of तो हमें निकालना है चीजे तो कितना हो जगा वो टी अपान टीड़ेस का स्क्वार एक वेल टुटना होगा वन आपान नाइन कप और तिंग कितना होगा कितना होगा नाइन नाइन गिनाव 729 और 729 जो हम स्क्वार रूट निकालें तो नागा वन अपान 2727 इसे स्क्वार रूट अप 729 तो टी अपान टीड़ेस एक्वल टूट नागा वन अपान 27 समय मैं यहां पर यहां पर स्क्राइब इसक्वार था तो तो इस अंडरू चला जाएगा जब अंडर उसका निकालें तो कितना होगा यह 27 हो जाएगा तो टैंटी सेवन इतना अगया टीड़ेस कितना आगया 27 टीके एक खुलाएगा तो यह कुस्टन मुझे टाइम लग रहा है करने में बट आपको अगर आएगा तो आप दस से बीस सगन कंदर इसको उ चान को से तो आप संब कही है वह सी आप से इसे प्रेक्रांस अच्छा बाबाने दो और लाउ दिये थे उसको भी जान लेता है तो फर्स्ट लोग इन्हों ने दिया था फर्स्ट लाउट था कि जो हमारा जो प्लैनेट है वह सुटे कि इसके एक एल्लिप्तिकल और बीट म उसके अंदर आपको दो फोकस देखने को मिलते हैं तो ऐसा कंडिशन अब कोई भी इल्लिप्रिकल और विट उसमें दो सन पॉसिबल है अगर ऐसा कंडिशन जहां भी आपको देखने को मिलता है वैसे अंतरी चुम बहुत सारे ऐसे कंडिशन इसको बाइनरी स्टार सिस्ट अब उसमें बस एक हिस्टार है तो यह हमारा पहला नियम पहला लौग क्या कहता है कि जो हमारे प्लैनेट होते वह एक एल्लिप्रिकल और बीट में सन का रिवाल्व रिवलूशन करते हैं चक्कर लगाते हैं ठीक है और सिकनलो क्या करते हैं थर्ड लाट अपने जाने कि यह जान लेते हैं यहां पर एष्क होगा अगर यहां पर जितना यह टाइम पिरियर्ड में जितने यह इतनी दूरी को कवर करने में जितना टाइम लिया और उसके धूर 2015 से कहले बरावर होता है जुछ यह बताओ कोई बस्तू दूर कोई ऑब्ञ़ेड कोई प्लैнес दू तो क्या होगा उसकी स्पीड इस एक दूसरा प्लैनेट है सकी इस पिर ज्दाए यह पहला कर दूसरा के इस dependencies जादा होगा कि kara इसका ज्लब जाद हो एक कियो जादा हो कि कि दूरे तो डिरे उल्य जीन रपी जाएगी फिर यह से जाएगा ते जदिक लोगी तो अधिक जड़ता होगी ओके जलो ओके अगला तो अपका कुस्टन कहां कि यार मिप्टोसी आपसा आपसे आपसे देख यह दूड़ेक्ट से अधैक है है हमारा next question है next question क्या है gravitational potential energy of an object at the earth surface अच्छा gravitational potential energy होती है अच्छा जैसे माल लेते हैं संजाते हैं इसको जैसे दो आपजेक्ट है एक एक यहां पर object है और एक छोटा सा यहां पर object अच्छा जिसके पास फोर्स होगा तो इसके पास energy confirm energy is confirmed जिसके पास एक फोर्स है तो इन दोनों के बीच में क्या लग रहा है एक attraction force as a gravitational force लग रहा है एक gravitational force यहां पर लग रहा होगा और जब इसके अंदर force है तो इस पर काम भी होगा तो जब क्या होता है gravitational potential जी मालत यह object अर्थ है मून को अपनी खीच रहा है कोई भी एक स्टेट अब्जेक्ट स्टेट में रुका होगा कोई भी है तो यह अब मूव करने श्टार तो यह यहां से तो मूव करके यहां पर तो नदिका गया तो इसके द्वारा ग्रेटेशनल फोर्स के द्वारा कि जो किसी बस्तू को अनंत से यानि किस कितने दूरी से अपने पास लेकर आने में जितना कारे किया जाता है उसी कार हुक्रम क्या गाते है आहिए जो इसका फ़र्मला क्यों होता है यू इकोल टू माइनस जी एम है म स्मॉल अंबटामे तो इस एफ फार्मुला प्रेटेशनल पृटेशनल पृविक जोजा टाई वर्त वे इस्तिती जूर जा का यह फर्मला है। हूँ थी तो यह फर्मला याद रही और थी ऑर पनान बॉल झाहिए ये लेकिन इसकी बेर्ट स्टाइड रहे है लेकिन से इस्ट है इसίναι डूसते० का कृम गहते है किसे को यार जब भी कोई भी बड़ा कोई सन्थ आपको दिखाये देना तो सबसे पछले आप उसको रीड करो आप करते हैं वहां पर एक्जाम में आप खतरनाग भी होते हैं कभी कि बट उसमें डिटियल दिया तो आसान होते हैं और आपने एक दूबर ध्यान से पढ़ लिया तो अब इसका आप क्लियर को फोर्ट क्लियर को फोर देंगे ठीक तो देखते हैं कुछन को एक उसने कि एन अब्जेक्ट विट्स नाइन न्यूटन क्या होगा तो अगर कहा दिया जाए उसका जो ग्रेविटी है यह पढ़ लेते हैं पड़ाओ आप एन अब्जेक्ट वेट्स नाइन न्यूटन अन्दर सर्फेस आप वर्थ वाट उडवी दावीट क्या होगा जब उसकी जो प्लैनेट है उसका एक्सलेरेशन दूट ग्र आपको फार्मुला पता है फॉर्स एफ की वैलु कितना दिया है नाइन न्यूटन कहाँ पर रदा सर्फेस अफ़र्थ तो एकृत प्वल्ट्व क्या होता है एमजी की बराबर होता है ईफ एकॉल्टू एमजी को टूट्व तो हमें यह नहीं पता हृए यह नहीं पता तो अगर यह कर देते हैं टू hem नेटन के नहीं बराबर होगा, the weight of object would be two times, दुखना हो गई, देखो, कितना था पहले 9 था, अब कितना हो, 18, तो two times हो गया है, तो आप रामसर महां से सही हो जाएगा, अब अगला question देखते हैं, अगला question क्या है, अगला question is very simple, just as simple as you, तो देखते हैं, in a space, in a space mission, two new, कोई भी space में, two, एक space mission में, two neutrons are placed at a distance, आप अधिस्टेंस पर करें, तो neutron will repeal each other, attract each other, तो देखते हैं, अच्छो, तो repeal करेंगे, यह बता हूँ, रिपेल करेंगे कि नहीं, अच्छा, neutron के पास charge होते हैं कि नहीं, नाम ही neutral है भाई इसका, तो इसके पास no charge, no positive, no negative, ठीक है, no positive, no negative, neutron is neutral, इसके पास charge नहीं है, जब charge नहीं होगा तो इसके बीच में क्या होगा, जो electrical force होगा, और होगा, electrical force ऐख्राइक किया जाएगा, होगा कि नहीं, तो neutr evitar सिरया ख्रस को क्या होगा अधेगा होगा, नहीं होनेगा और यहां पर है, कि यहां पर हमें 21 बता होता है, कि जो neutrां के पास क्या होता है, अगर माहा सोगा, तो gravitational force भी काम करेगा माहां पर, ठीक है, तो यह तो यहां पर इसके पास मास है तो यह क्या करेंगे अट्रेट करेंगे इस का रर से भी खौज़ आप गर्विटेशनल फॉर्स ठीक है तो आप संसी जाई करेक्ट आंसर अच्छा इसका मास कितना होता है का 1.6 neutron का 1.6 इंटू 10 की पावर माइनस 27 kg याद रहेगा 1.6 इंटू 10 की पावर माइनस 27 kg is the mass of neutron ठीक है अच्छा एक चीज़ यह स्पेस मिशन से मुझे चीज़ यादा गई अभी हाली में आपको यह कमेंट कर बताने अधित अलवन मिशन अधित एलवन एलवन एमिशन ठीक है यह किस हमारा जो से लिस्टिकल से लिस्टिकल बॉड़ी होती है यह जो आकासी ख़ोली पिंड होते हैं वो किस के लिए भीजा जाए रहे मिशन इसको भीजा जाएगा इस रोभी भीजा नहींगा यह तो यह बताना है आपको कौन से अधिकल बॉल सेलेस्टियल बॉड़ी को यह उस पर खोज करने वाला है तो इस आप से आप कमेंटर को बताएंगे और चंद्रयान थी लांच होने वाला है कि चंद्रयान जो बिक्रम और प्रग्यान लैंडर बिक्रम जो लैंडर था वो लैंड नहीं कर पाया और प्रग्यान तो रोवर था तो सब थोड़ी फेल हो गए थे बस उसी के जगह पर हम चंद्रयान थी मिशन लांच करेंगे अब इसमें क्या करेंगे एक और्बिटल हम नहीं बेजने जाने वाले जिसमें और बेटल नहीं जाएका ओनली लैंडर रोवर जाने वाला है ठीक है तो यह जल्दी लांच होगा इस रोइसको करने वाले जल्दी तो आपको अपने देश के बारे में पता होना चाहिए यार बिकॉस यूर गूंग त्वाइड डिफेंस और डिफें इस दिस वेटलेस्स वेटलेस्स में क्या होता है भारहिंता बहरहिंता एक संदर भारी नहीं हमें मासूस हो अपना हम उड़ते रहने वाला है दो यह आस्टोनोंट जब वोई भी एक मूविं सैट्यलाइट से जो अर्थ का जो होड़ां रोटेट कर रही है तो उसके अंद यह गलत यह गलत आप सुन बीनट सी फ्रीफॉल क्यों वैसे होगा या जीरो ग्रैविटी क्यों बहुत लोगों निसमें भी आप सब्सक्राइब यह वह बट्ट ऐसा नहीं है यह समझते इसको आपका हम में सब्सक्राइब यह हमारा अर्थ तो अर्थ के और यह इस ट्रेट चकर लगाते हैं अच्छा माले तो को यहां पर यह अब्जेक्ट है तो इसको नीचे आना चाहिए नीचे आना चाहिए ठीक है तो नीचे क्यों न क्या रहा है जो हमारा ग्रेटेशिनल फोर्स कि करा यह बैलेंस हो जा रहा है और जब दोनों फॉर्स बैलन्स हो गया तो यहां पर अपर कोई भी फॉर्ट्ट लगाने वाँ इसके अंदर सट्लाइट का अदर कोई आपजेक्ट हम रख देते हैं तो अब इस पर कोई पर सी नहीं फिलोगा जब फोर्वी फील नहीं होगा तो कौन से कंडिशन बनेगा यहाँ पर कोई भी फोर्ष िनहीं होता यह को बैलन्स कर यह को बैलंस कर लेता है जैसे बैलेंस कर दिया तो हमारे जो इसके बोडी जो बस्तु रखी गई उसका अंदर नो फोर्स इसका अंदर कोई फोर्स नहीं हो अगा जब फोर्स नहीं होगा तो क्या वो फ्री फॉल की कंडिशन में आ जाएगा तो आप संदी जखर यह भी सही है बट इसे ज्यादा ये सूटेबल तेके फ्री फॉल इस दा कंडि का रहा कि if the momentum is become twice of its original value इसका जो मोमेंटम है मोमेंटम क्या होता है पी इक्वल टू एम इंटू वी एम इंटू वी का रहा किसको ट्वाइस कर दिया तो क्या होगा कि जो मिश्वाइस कर दिया का दैन वाट इस दरी स्यू आफ निव कानेटिक एनरजी तो डैट आफ ओल्ड दिखते है अच्छाप को एक रatan पता हुना चाहिए मोमेंटम और कानेटिक इनर्जी में आपको बनेगा अपवन अपान न हु 뒤에 हमें मच दिए गया तो मस गया करते है तो हमारे रेलेस्ट क판icia모 जी पहरा कांटीग अजी तूश्रा तो this is the condition that को अच्बच तो अब क्या होगा तो देखते हैं तो क्या यह इसका मूमिंटम को कर दिए को ऑरीजनल के तुला में पहले हम किसका माने यह ओरीजनल है ठीक कर देट कि अगे तो अगला है यह दैस सवाला निवाला तो और से लिए था और और तो क्या किया गया है है की जो मोमेंटम को और लोची आप इस विए लिए ट्वाइश पी कर दिया के ठीक मोमेंटम डीडिक इनल गार टूपी तो इसको भी धाई स्कूंअ कि यह अधूस्य को घ्र के टो किया और सब्सक्राइब कितना होगा तो यह वन अपन covenant फोर जाएगा अपन के डिदेश तो किसका रिलेस्ट कितना या हम किसका रिलेस्ट निकाल लाए तो कि यह पूराना वाला यह नया वाला तो फूर अपान ठीक है आप संगों से रिश्यू हमें क्या निकाले वाट इस दे रिश्यू आफ नियू कानेटिक एनरजी तु दैट अफ ओल्ड तो नियू कानेटिक इनरजी है और यह तो कितना होगा फोर रेश्यू वाइसा अपसंट ए इस ग्रेक्ट आंसर ठीक है तो हो पूटेंशल अर्जी आफ इस प्रींग वरसेज एलॉंग जिर्शन गाफ इस एन स्टेट एंट पासिंग थू थू श्यू आफ स्ट इस लिप्ट स्टेट लैंड ब़ नॊटमाज्टवर था अच्छ एफो फर्मला अच 손ब एक स्प्रिंग 可以ischer 100 1 वाय टू की एक स्टेट स्क्वाइर की सिस्क्वाइर तो दिखो यार आपने अगर भढ़ा होगा मम लेते हैं इसे तो यू इकोल डू क्या होगा हाफ के एक सऽ्क्वार न तो यह इसका पावर एक 하루 तो यह सब שמtracking इसफे तो सब्सक्राइब के सींदेट को जहां न आप मैट सोदे स्क्राइब है तो यहां थाएबहने सब्सक्राइब persons सब्सक्राइब तो आपको वीडियो जरूरी अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो और अपने दोस्तों तक शेयर करो यार जिससे वह भी कुछ पढ़ पाए ठीक है तो भाए टेक क्या और चाहिन और पढ़ते रहो यार विकॉस मेन तिस दकी पाइ